हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको कक्षा दस विज्ञान के पाठ तीन और पाठ चार से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखाने वाला हूं। दोस्तों तो जल्द से जल्द इन क्वेश्चंस को देख लीजिएगा। बोर्ड परीक्षा से पहले इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इसके एक एक क्वेश्चंस को तैयार कीजिएगा जो मैंने बताया है। ठीक है दोस्तों, ये 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। मैंने कई वर्ष के क्वेश्चन पेपर्स में देख करके इन क्वेश्चंस को छांट करके लिखा है। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो दोस्तों, पार्ट तीन के क्वेश्चन मैंने लिया है और आपको बता दूं मैंने केवल उतने ही क्वेश्चन लिया है जितने आप सीमित समय में तैयार कर पाओ, क्योंकि आपके सामने टाइम बहुत कम है। ठीक है दोस्तों, तो आप जिसे कम समय में तैयार कर पाओ और आसान भाषा में लिखा है ताकि आप इसे जल्द से जल्द याद कर पाओ। ठीक है, तो यहाँ पर देखो पहला क्वेश्चन क्या है, सक्रियता श्रेणी क्या है, इसके दो प्रमुख उपयोग लिखो। देखो अनुप्रयोग या उपयोग एक ही चीज़ है। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सक्रियता श्रेणी और ये पार्ट तीन से पूछा जाता है। तो यहाँ पर इसके उत्तर में आपको कैसे लिखना है ध्यान से देखिएगा। धातुओं की सक्रियता श्रेणी वह सूची है, ठीक है, वह सूची है जिसमें धातुओं को क्रियाशीलता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। यानी कि कैसे क्रम में, अवरोही क्रम में, ठीक है, घटते क्रम में धातुओं को उनकी क्रियाशीलता के घटते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। यानी सबसे पहले सबसे ज़्यादा क्रियाशील धातु, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, मतलब सबसे नीचे जो होगी वो सबसे कम क्रियाशील धातु होगी। ठीक है, तो धातुओं की सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं को क्रियाशीलता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। विज्ञापन के प्रयोगों के बाद निम्न श्रेणी को विकसित किया गया है जिसे सक्रियता श्रेणी कहते हैं। अब सक्रियता श्रेणी क्या है, वैज्ञानिकों ने कौन सी श्रेणी बनाई है उसे देखिए यहाँ पर नीचे बनाया गया है। यानी कि इसी तरीके से एग्जाम में भी आपको लिखना है कि विज्ञापन के प्रयोगों के बाद निम्न श्रेणी को विकसित किया गया जिसे सक्रियता श्रेणी कहते हैं। तो यहाँ पर देखो दोस्तों, सबसे क्रियाशील धातु कौन सी है, पोटेशियम। यानी पोटेशियम के बाद जो सोडियम है वो पोटेशियम से कम क्रियाशील है। ठीक है, और ऐसे ही ये जो यहाँ पर कैल्शियम है ये सोडियम और पोटेशियम से कम क्रियाशील है। यानी जैसे जैसे नीचे जाएंगे दोस्तों इनकी क्रियाशीलता क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। जैसे देखिए potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron. और आगे देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है दोस्तों, यहाँ पर देखो आगे क्या है, यहाँ पर देखो लेड है, हाइड्रोजन है, कॉपर है, मरकरी है, सिल्वर है और गोल्ड है। और सबसे कम क्रियाशील कौन सी है दोस्तों, गोल्ड है। ठीक है, तो ऐसे ही आपको भी एग्जाम में सक्रियता श्रेणी का यदि लिखने के लिए कहेगा तब आपको लिख देना है। ठीक है, यदि लघु उत्तरीय में रहे तो या फिर दीर्घ उत्तरीय में रहे तो तब आपको ऐसे लिख देना है। और अति लघु में रहे तब आपको ये सब नहीं लिखना है, ओनली आपको बता देना है कि सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं को क्रियाशीलता के अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। ठीक है, बस इतना आपको लिख देना है। अब इसके अनुप्रिय अनुप्रयोग देखो दोस्तों, यहाँ पर क्या दिया गया है कि सक्रियता श्रेणी की सहायता से धातुओं की अभिक्रियाशीलता की तुलना की जा सकती है। यानी जो सक्रियता श्रेणी होती है इसका उपयोग क्या है, इसको क्यों विकसित किया गया, तो इससे क्या होता है दोस्तों, धातुओं की अभिक्रियाशीलता यानी कौन सी धातु कितनी ज़्यादा क्रियाशील है। ठीक है, और साथ में क्या किया जा सकता है, एक धातु की दूसरे धातु से तुलना की जा सकती है कि वह ज़्यादा क्रियाशील है कि वह ज़्यादा क्रियाशील है, यानी दो धातुओं के बीच में आपस में तुलना की जा सकती है कि कौन सी धातु ज़्यादा क्रियाशील है, उसी को हम सक्रियता श्रेणी से पता कर पाते हैं। ठीक है, तो सक्रियता श्रेणी की सहायता से धातुओं की अभिक्रियाशीलता की तुलना की जा सकती है। और दूसरा क्या है, इस श्रेणी की सहायता से विभिन्न धातुओं द्वारा अम्लों में से हाइड्रोजन विस्थापित कर पाने की क्षमता की जानकारी प्राप्त होती है। यानी कि जो सक्रियता श्रेणी है दोस्तों, ये हमें यह बताती है कि जितनी भी धातुएं हैं उनमें से कौन सी धातु जो है वो अम्ल में से हाइड्रोजन को कितनी जल्दी से यानी कितना तेज़ी से विस्थापित करती है, कितना तेज़ी से अम्लों में से हाइड्रोजन को अलग कर पाती है, वो यहाँ पर सक्रियता श्रेणी से ही हमें पता चलता है। इसलिए सक्रियता श्रेणी जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, तो इसे तैयार कर लीजिएगा। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भर्जन क्या है, यह क्रिया किन सांद्रित अयस्कों के लिए प्रयोग में लाई जाती है। देखिए भर्जन तथा निस्तापन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं। ठीक है, ये हर वर्ष लगभग बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो भर्जन में देखो क्या है, कैसे आपको लिखना है यदि पूछा जाए, यानी कि भर्जन क्या है, यह क्रिया किन सांद्रित अयस्कों के लिए यूज में लाई जाती है। तो यहाँ पर देखो उत्तर में लिखना है सांद्रित अयस्क को, यानी जो अयस्क ऐसा अयस्क जो सांद्रित में हो, ठीक है, सांद्रित अयस्क को अकेले या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिला करके, सांद्रित अयस्क जो हो उसको या तो अकेले या फिर किसी अन्य पदार्थ के साथ मिला करके उसके गलनांक के नीचे, यानी जो उसके गलन की क्षमता है गलनांक के नीचे वायु की नियंत्रित मात्रा की उपस्थिति में गर्म करने की क्रिया को भर्जन कहा जाता है। ठीक है, ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। सांद्रित अयस्क को अकेले या किसी अन्य पदार्थ के साथ मिला करके उसके गलनांक के नीचे वायु की नियंत्रित मात्रा की उपस्थिति में गर्म करने की क्रिया को भर्जन कहा जाता है। अब आगे देखिए, तो स्टूडेंट्स हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज में। भर्जन कहा जाता है, यह क्रिया मुख्यतः सल्फाइड अयस्कों के लिए प्रयुक्त की जाती है। यानी कि पूछा गया है कि यह क्रिया किन अयस्कों के लिए यूज में लाई जाती है, तो यह क्रिया मुख्यतः सल्फाइड अयस्कों के लिए प्रयोग में लाई जाती है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तन्यता तथा आघातवर्धिता को समझाइए, या फिर तन्यता तथा आघातवर्धिता में अंतर भी पूछ लेता है। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, आपको सेम ही उत्तर लिखना है। तो यहाँ पर देखो तन्यता में धातुओं को पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को तन्यता कहते हैं। यानी ऐसी धातुएं जिनको खींच खींच करके खींच खींच करके क्या किया जा सकता है, एक पतले तार के रूप में, ठीक है, एक पतले तार के रूप में खींचा जा सकता है, उसे हम तन्यता कहते हैं। सोना जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा तन्य धातु है, इसको बहुत ही ज़्यादा खींचा जा सकता है, यानी एक, एक ग्राम सोना से कम से कम दो किलोमीटर लंबी तार बनाई जा सकती है। तब आप समझ सकते हो कि सोना कितनी ज़्यादा तन्य धातु है। ठीक है, सोना बहुत ही ज़्यादा तन्य धातु है, इसीलिए कहते हैं कि सोना जो है तन्य है और इसके अंदर तन्यता का गुणधर्म जो है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो धातुओं को पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को तन्यता कहते हैं। और आघातवर्धिता क्या है कि धातुओं को पीट कर पतली चादर के रूप में, यानी कई ऐसे धातुएं हैं जिनको पीट पीट करके पतली चादर बना ली जाती है और उसी का यूज किया जाता है रियल लाइफ में। तो धातुओं को पीट कर पतली चादर बनाने के गुणधर्म को हम क्या कहते हैं? आघात वर्धिता कहते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों ये ज़्यादातर आपसे लघु उत्तरीय या फिर अति लघु उत्तरीय में ही पूछे जाएंगे, दीर्घ उत्तरीय में ये बहुत कम आते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा। और दोस्तों ये जो मिश्र धातु जो है ये कभी-कभी दीर्घ उत्तरीय में भी आ जाता है, धातुओं के गुण यदि पूछता है तब आपसे ये दीर्घ उत्तरीय में पूछता है, नहीं लघु उत्तरीय में ये ज़्यादा आता है। तो यहाँ पर देखो मिश्र धातु किसे कहते हैं, किन्हीं दो मिश्र धातुओं के नाम लिखिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जितने भी मैं बता रहा हूँ, तो सभी का स्क्रीनशॉट लेकर के तुरंत इनको नोट करके तैयार कर लीजिए। यदि अभी तक आपने साइंस के नोट्स नहीं बनाए हैं तो ध्यान दीजिएगा, इन सभी क्वेश्चंस को लिख करके तुरंत तैयार कर लीजिए। जब दो या दो से अधिक धातुओं को एक निश्चित अनुपात में मिलाकर पिघलाया जाता है, यानी कितनी धातुएं, दो हों या फिर दो से ज़्यादा हों, इतनी धातुओं को जब एक निश्चित अनुपात में, यानी अनुपात जो है वो निश्चित रहेगा, निश्चित अनुपात में मिला करके पिघला दिया जाता है तो क्या होता है कि यह धातुएं परस्पर मिल जाती हैं, यानी एक दूसरे में मिल जाती हैं और एक ऐसा मिश्रण बनता है, यानी मिल करके ऐसी धातुओं का एक मिश्रण बनाती हैं कि ऐसे मिश्रण को हम मिश्र धातु कहते हैं। क्या कहते हैं? मिश्र धातु कहते हैं। और मिश्र धातुएं जो होती हैं ये संक्षारित बिल्कुल भी नहीं होती हैं। मिश्र धातुएं पीतल व जर्मन सिल्वर दो प्रमुख मिश्र धातु, यानी पीतल हो और जर्मन सिल्वर, ये दो क्या हैं? मिश्र धातुएं हैं, ठीक है दोस्तों। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चन मैंने बताए, टोटल चार क्वेश्चन मैंने आपको पार्ट तीन के बताए, ठीक है, पार्ट तीन के। और उसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन आज मैं आपको पार्ट चार के बताऊंगा, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं बाकी क्वेश्चंस को बता दूंगा जितने भी पार्ट चार के हैं, ठीक है। मुझे टाइम बहुत कम मिलता है, लेकिन दोस्तों मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो प्रोवाइड करूं। तो यहाँ पर देखो दोस्तों पार्ट चार का मैंने केवल एक ही अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखा है और बाकी जितने भी मैं नोट्स बनाऊंगा तुरंत आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा चार अप्रैल से पहले। तो यहाँ पर देखो दोस्तों साबुन की सफाई प्रक्रिया को समझाइए। अब साबुन की सफाई प्रक्रिया ये ज़्यादातर दीर्घ उत्तरीय में और लघु उत्तरीय में पूछता है, अति लघु में तो ये कभी पूछता ही नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा इसकी क्रियाविधि आपको कैसे लिखना है, ध्यान से देखो। जब साबुन जल की सतह पर होता है, कहाँ होता है? जल की सतह पर, तब इसके अणु अपने को इस प्रकार व्यवस्थित कर लेते हैं कि इसका आयनिक सिरा जो होता है वो जल के अंदर होता है, जबकि हाइड्रोकार्बन पूंछ जो होती है वो जल के बाहर होती है। कहाँ पर होता है? जब साबुन जल की सतह पर होता है तब इसके अणु क्या होते हैं, अपने आप को इस प्रकार व्यवस्थित कर लेते हैं कि इसका आयनिक सिरा जल के अंदर होता है, जबकि हाइड्रोकार्बन पूंछ जल के बाहर होता है। अब जल के अंदर इन अणुओं की एक विशेष व्यवस्था होती है, यानी जो साबुन के अणु होते हैं उसके अंदर क्या होता है, एक विशेष व्यवस्था होती है जल के अंदर, और ऐसा अणुओं का बड़ा गुच्छ बनने के कारण होता है। और इसमें क्या होता है कि जिसमें जल विरागी पूंछ जो होती है वो गुच्छे के आंतरिक हिस्से में होती है, जबकि उसका आयनिक सिरा जो होता है वो गुच्छे की सतह पर होता है। इसी संरचना को हम क्या कहते हैं दोस्तों, मिसेल कहते हैं। क्या कहते हैं? मिसेल। पूछ लिया जाता है मिसेल किसे कहते हैं या फिर मिसेल कैसे बनता है, ये सब आपको बताना है, ठीक है। तो आपको ऐसे ही लिखना है कि जब साबुन जल की सतह पर होता है तब इसके अणु अपने आप को इस प्रकार व्यवस्थित कर लेते हैं कि इसका आयनिक सिरा जल के अंदर होता है, जबकि हाइड्रोकार्बन पूंछ जल के बाहर होता है, ठीक है।
और जल के अंदर इन अणुओं की एक विशेष व्यवस्था होती है। ऐसा अणुओं का बड़ा गुच्छ बनने के कारण होता है, जिसमें जल विरागी पूंछ गुच्छे के आंतरिक हिस्से में होती है, जबकि उसका आयनिक सिरा गुच्छे की सतह पर होता है। इस संरचना को हम मिसेल कहते हैं। मिसेल के रूप में साबुन जो होता है दोस्तों वो साफ सफाई करने में सक्षम होता है, क्योंकि तैलीय मैल मिसेल के केंद्र में एकत्र हो जाती है। जितनी भी तैलीय मैल होती है दोस्तों, जब मिसेल बन जाता है तो उसके केंद्र में जितने भी मैल या फिर जितना भी कचरा होता है वो इकट्ठा हो जाता है और मिसेल जो है दोस्तों विलयन में कोलाइड के रूप में बने रहते हैं। ठीक है, किसके रूप में? कोलाइड के रूप में। तथा आयन आयन विकर्षण के कारण क्या होता है, अवक्षेपित नहीं होते और इसी प्रकार मिसेल में तैरते मैल जो है दोस्तों वो आसानी से हटाए जा सकते हैं। ठीक है, तो ये रही साबुन की क्रियाविधि, आपको इतना ही लिख देना है। ध्यान से देखिएगा, मैंने पूरा एक पेज लिखा है। यहाँ से देखिए पेज इंड होता है और आपको दिखा दूँ, ध्यान से देखिए पूरा एक पेज है। इतना ही आपको भी बोर्ड एग्जाम की कॉपी में क्रियाविधि साबुन की लिखनी है। तो मैं बाकी क्वेश्चंस को पार्ट चार से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, उन सभी को मैं एक पार्ट चार के ऊपर एक एकमात्र अकेला वीडियो बनाऊंगा और उसमें इस क्वेश्चन को फिर से दिखाऊंगा और बाकी क्वेश्चंस को भी आपको दिखा दूंगा। तो यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।